कालर्स्तिविके सो सिपसक्ति ताप्त या तांदफ के वीट एपिस्टोट के सुरूबात में हमें देखने को मिला माता गंगा देखती है कि माता परबती को एक बाग फूल अरपन करता है और उन्हें सीज जुका कर परनाम करता है पर माता गंगा दरकर माता परवति को अपने गोत में उठा लेती है ताभी स्रीहरे विश्नों बहां आते हैं और वो माता गंगा को कहते हैं कि अब दर्यमत कोई बागं अपने स्वामिक के स्वति नहीं पसा सकता नारायन यह भी बताते हैं कि यह यह आदिशक्ति का पुनरजन्म हुआ है महादेप उन से रूस्त है पर उन्हें मानाने के लिए हम परवती जी की मदद करेंगे महादेप और परवती जी की साधी होगी तब माता गंगा कहती हैं कि मुझे नहीं पता कि यह देविशक्ति का पुनरजन्म हुआ है वो महादेप से प्रेम कर वे थी तो नारायन कहते हैं कि प्रेम करना कोई गलत बात नहीं है आप देविशक्ति और महादेप के प्रेम कथा में एहम भूमिका निभाएंगे नाराज जी कहते हैं कि इसलिए नारायन ने उनके हाथ पर रुटक्स का कंगन पहनाया है नारायन कहते हैं कि हमें पार्वती जी को सिभभग बनाना होगा ताभी माता पार्वती रोती है और गंगा माता कहते हैं कि क्या हुआ पार्वती क्यू रो रही हो तुप नाराची कहते हैं कि डेवीश शाति को नांबी जी ने बताया था कि नाजरण और नारत और गुप्धद सरत पहुत जाता है औहुपार्च पास लेकर पहुझ जाता है और वह सकति का पता बता देते हैं तर्कासुर कहता है कि इतने बर्षguru से हमें पारवुटि को धुन रहे थे आप वो हमें मिल गई है में उससे घाट उतार दूंगा वहीं तर्कासुर एक उप्तर सव्कों को या खबर लाने के लिए उसी में पूरस कर देता है और वो कहता है कि आप में जाता हूं परबती को मारने पर असुर माता दीती उसे रोकती है और कहती है कि ये कम कार्णे से पहले सोस बिशार कार लेना साहिए वो साहता है कि वो तो एक काइन्या है वो किया विगर लेगी हमारा वही माता परबती अमनर समना होने बाला है जा तरकासुर शोती पहसा पाईगा परबोती को बोतो हमें आपका मीघ थी पिसोत में देखने को मिल जाएगा तो आपका मीघ पिसोत को देखने के लिए कितना ज़िए यह अध्या एक्साइच्टा है